चलिए स्टार्ट करेंगे, नेक्स चेप्टर का रिवीजन, नेक्स चेप्टर है हमारा, आजाईए, ये देखिए, बिजनिस एप्लिकेशन ओफ मैक्सीमा एंड मिनिमा, चलो स्टार्ट करते हैं, रिखिए हम यहाँ पर रिवीजन कर रहे हैं, वोपरेशन्स रिसर्च का, ज चलो स्टार्ट करेंगे, ध्यान से देखना, ध्यान से पढ़ना, क्या लिखाया पढ़ें, फर्स्ट बुलेट पढ़ें, बिजनिस एप्लिकेशन ओफ मैक्सीमा एंड मिनिमा, रेफर्स तु दे प्रोसेस ओफ फाइंडिंग ओप्टिमल स्ट्रेजीजीज बाइए फर्म, to achieve its objective, एक फर्म को अपने objective को achieve करने के लिए, optimal strategy को find करने का process, बिजनिस एप्लिकेशन ओफ मैक्सीमा एंड मिनिमा है, अब फर्म का objective क्या होगा, फर्म का objective अपने profit को maximize करना हो सकता है, फर्म का objective अपनी cost को minimize करना हो सकता है, देखते हैं, क्या लिखा हमने, बिजनिस application of maxima and minima refers to the process of finding optimal strategies by a firm to achieve its objectives, second bullet देखिए, objective में भी maximization of profit और minimization of losses या minimization of cost, ऐसा भी कह सकते हैं, third bullet, कैसे हम optimal strategy find out करेंगे, differential calculus is used for maxima and minima concept, maxima और minima concept के लिए, क्या use किया जाता है, differential calculus, अब ये differential calculus कैसे की जाती है, आपने हो सकता है, 12th class में derivative compute करना सीखा हो, अगर आपके syllabus में mathematics आपने पढ़ी है, तो नहीं भी पढ़ी है, तो बहुत simple simple से concept है, जो हम यहाँ पर revise करेंगे, ज़रा ध्यान देना, differentiation कैसे किया जाता है, differential calculus कैसे की जाती है, first point, ध्यान से, देखिए ये क्या है, ये f यानि एक function है x का, f एक function है x का, जिसे हम denote कर रहे हैं किस से y से, अच्छा क्या function है, वो है x raise power n, अगर आपको x raise power n इस तरह से दे रखा है, और इसे हमें differentiate करना पड़े with respect to x, क्योंकि function किसका है, x का function है, तो हमने कहा, function x का function से मतलब समझो, यानि इस function की value depend करेगी, किस पर, x पर, अब x जितना ज्यादा जितना कम होगा, उससे function की value change होती रहेगी, तो ये f function है x का, और हम इसे, अगर with respect to x differentiate करते हैं, तो इसका derivative क्या आएगा, देखे, इस differentiation को लिखने के लिए हम use करते हैं, dy upon dx, इसका मतलब क्या है, हम y को differentiate कर रहे हैं, with respect to x, तो इसे हम क्या कहते हैं, dy upon dx, या फिर हम इसे ऐसे भी रिख सकते हैं, f dash x, यानि इसका मतलब क्या है, हमने f को differentiate कर दिया है, with respect to x, अच्छा क्या आएगा ये, जो इसकी power है, उसे हम पर ले लिजिए, n, और x की power फिर रह जाएगी, n-1, कहने का मतलब क्या है, जड़ा ध्यान देना, मान लीजे, अगर y है, इस तरह x raise power 5, तो इसका differentiation क्या होगा, यानि derivative क्या होगा, dy upon dx, इसका हम derivative निकालेंगे, तो आजाएगा 5 x raise power, अब x की एक power कम कुर दो, यानि 4, मैंने पहले ही कहा, mathematical concept चल रहे हैं, चलो, आगे आजाएगे, second point, अगर function is equal to x है, और x को हम with respect to x ही differentiate करें, तो इसकी value आएगी 1, और कैसे आएगी 1, सोचो फिर से, अगर हम ये कह रहे हैं, x raise power, अब x को मैं 1 तो कही सकता हूँ, इसको अगर मैं differentiate करूँगा, dy upon dx, तो मैंने आपको क्या बताया, इस power को इहाँ पर ले आईए, और अब x की power बनेगी, एक में से एक कम कर देंगे 0, तो इसकी value तो 1 ही होती है, और वही 1 हमने इहाँ पर लिखा हुआ है, ध्यान रहेगी बात, यानि x की कुछ power दे रखी हो, तो power को starting में ले लीजे, और x की power अब उसमें से एक कम कर दीजे, और अगर सिर्फ x का derivative हमें निकालना हो with respect to x, तो इसकी value बनेगी 1, आगे देखें, 3rd point, y is equal to, अब function क्या दे रखा है, k, अचा k क्या है, वो हमने हैं पर लिखा है, here k is a constant, यानि अगर कोई value दे रखी है, numerical value दे रखी है, उसका derivative हमेशा होगा 0, यानि अगर किसी constant को आप x के respect में differentiate करें, तो उसकी value क्या आजाएगी, उसका derivative क्या आजाएगा, 0, आगे देखें, 4th point, अगर आपको exponential function दे रखा है, जैसे यहाँ पर लिखा e raise power x, इसको आप with respect to x differentiate करेंगे, derivative निकालेंगे इसका, तो वही same आजाएगा e raise power x, अगर आपको दे रखा e raise power kx, और k क्या है, k है एक constant, तो इसका derivative अगर हम with respect to x निकालेंगे, तो क्या आएगा, इस power को ले आएगे, हापर k, और फिर दुबारह से e raise power kx, आप देखरेंगे, और last, अगर आप log x आपका function दे रखा है, तो इसका derivative आपका बनेगा 1 upon x, देखें, यह कुछ चीजें हैं, 5-6 term हैं, जो आपको याद रखनी पड़ेंगी, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ, अगर x देख इस power कुछ भी दे रखा है, वो power स्टार्टिंग में ले लीजें, फिर x की power एक कम करके लिख दीजें, जैसा कि मैंने आपको यहापर इसका derivative निकाल कर बताया, अगर आप x का derivative निकाल रहे हैं, और with respect to x ही निकाल रहे हैं, तो उसका derivative आएगा 1, यह मैंने आपको यहाँ पर बताया, कोई constant value है, निमेरिक value है, उसका आप derivative निकाल रहे हैं, उसका derivative आएगा हमेशा 0, e raise power x का derivative, e raise power x ही रहेगा, e raise power k x का derivative, k को starting में ले ले लेंगे, और फिर e raise power k x ही आजाएगा, अगर आप log x का derivative निकालते हैं, तो log x का derivative with respect to x बनेगा 1 upon x, यह चीज़ वो हैं, जो आपको याद करनी कैसे use किया आजाता है, उस बात पर आजाते हैं, यह देखो, ज्यान से पढ़ना है डिंग जरा, क्या लिखा है, optimization, हम optimal strategy ही तो find out करने वाले एक firm के लिए, optimization of function involving single independent variable, अगर किसी function में single independent variable है, सिर्फ एक independent variable है, तो उस case में हम optimal strategy कैसे पता लगाएंगे, उसका optimization कैसे करेंगे, अच्छा single independent variable का मतलब क्या है, मान लीजे कोई function दे रखा है, आपको x का function बना कर दे रखा है, तो वो single independent variable है, और अगर आपको कोई function दे रखा है, जिसमें x के साथ साथ y भी दे रखा हो, अब क्या करें, अगर x के साथ साथ y भी दे रखा है, तो इसका मतलब वो single independent variable नहीं, वो multiple independent variable हो जाएगा उस पर हम बाद में बात करेंगे अभी हम single variable की बात कर रहे हैं दो step में हमारे पास इसमें single independent variable में उसका optimization अगर हमें करना है तो हम कैसे पता लगाएंगे step 1 necessary condition हमें पहले necessary condition रखनी है और वो necessary condition क्या है dy upon dx is equal to 0 कोई function x का दे रखा है तो पहली condition क्या होगी उसके optimization के लिए dy upon dx इसे हम कहते हैं first order derivative यानि उसका पहला derivative निकालिए with respect to x उसको 0 के equal रख दीजिए second condition इसे कहते हैं sufficient condition फिर हम again उसके derivative निकालेंगे with respect to x जिसे हम नाम देंगे second order derivative अभी मैं question कराऊँगा आपको बात समझा जाएगी sufficient condition में देखो ज़रा अभी उपर ये first order derivative था तो इसे हमने लिखा था dy upon dx second order derivative क्या आजाएगा वो आजाएगा d square y upon dx square यानि y को हमने again differentiate किया with respect to x अगर ये second order derivative की value 0 से कम आती है that is negative आती है तो इसका मतलब है there exist a maxima maxima या minima के लिए ही तो हम ये business application सीख रहे है अगर second order derivative की value 0 से ज्यादा आती है देख रहे हैं आप greater than 0 यानि positive आती है it means there exist a minima तो इसका मतलब है वहाँ पर minima exist करता है और अगर second order derivative की value 0 आ जाती है 0 तो देख पढ़िये there exist neither a maxima nor a minima ना maxima exist करता है ना minima exist करता है it is known as the point of inflection और इस point को कहा जाता है inflection point sir point मतलब जो हमने यहाँ पर necessary condition में dy upon dx equal to 0 करके निकाला था तो मतलब वह point neither a maxima nor a minima it is known as the point of inflection उसे inflection point के नाम से जाना जाता है अब यह जो conditions हमने यहाँ पर पढ़ी है इनका practical application देखते हैं यह देखिए question number one पढ़ेंगे please ध्यान से पढ़ें ध्यान से पढ़ें ध्यान से पढ़ीएगा the demand rides per day of roller coaster ride in an entertainment park in one of the metro cities is given by the equation अच्छा क्या दे रखिए equation q is equal to minus 450 p plus 41,500 यह आपको function दे रखा है किसका p का function दे रखा है p का function दे रखा है और क्या बता रखा है q और q का मतलब क्या है demand यानि एक entertainment park में roller coaster ride की कितनी demand होती है वो demand बता रखी है p का function बनाते हुए p का मतलब क्या है पर where p is equal to price per ride यानि p क्या है price अब यह तो आपको पता है कि demand हमेशा depend करती है किस पर price पर तो demand इन्होंने denote की q से और किस पर depend कर रही है p पर अब आप समझो p की जितनी value होगी p की value up and down करेंगे तो उसी के according demand भी up and down होती रहेगी आगे पढ़ें where p is equal to price per ride in rupee ठीक है what price should have been charged to maximize the total revenue और अब आप से कह दिया है कि क्या price charge करना चाहिए इस total revenue को maximize करने के लिए अब आप देख रहे है एक function दे दिया है आपको q demand function दे दिया है people depend करता है और फिर आप से कहा है कि वो price आप बता दो जो इने चार्ज करना चाहिए जिससे की total revenue इनका maximize किया जा सके तो चलो देखते हैं जरा solution जो भी terms मैंने आपको भी समझाई उनका practical application देख रहे है demand demand को इन्होंने denote किया q से क्या function है minus 450 plus अच्छा minus 450 P plus 41,500 minus 450 P plus 41,500 यह हमें demand function दे रखा है ठीक है ना देख लो question में दिया था यह रहा minus 450 P plus 41,500 और P क्या है है हाँ पर P है price price per ride is equal to P क्या maximize करना है हमें total revenue maximize करना है तो पहले तो total revenue बताओ इसे हम दिखा देते हैं R से ठीक है revenue को is equal to अब बताओ demand हमें Q से पता है price हमें P से पता है अगर demand और price को multiply कर दें तो total revenue आ जायेगा की नहीं normal सी बात है यह देखिए demand that is Q into price per ride that is P बात समझ आ रही है नहीं demand यानि number of ride अगर हम number of ride को multiply करेंगे price per ride से तो total revenue आ चाहेगा हमारा यह आ गया R is equal to अब demand हमें दे रखी है इन्होंने minus 450 P plus 41,500 यह demand है और इसे हम multiply कर रहे हैं किससे price से यानि P से तो R हमारा क्या हो गया यह आ जायेगा minus 450 P square plus 41,500 आपको नहीं पता चल रहा देखकर कि सर यह तो pure mathematics ही चल रही है यह हमारा R का function हो गया R हमें maximize की बात हमें करनी है तो अब वो price हमें निकालना है जिस पर की R maximize हो सके अच्छा ध्रहां धान देना यहाँ पर P आयेगा P को multiply गये ना 41,500 में भी अब इसे maximize करना है तो हम क्या करें तो मैंने आपको कुछ conditions बताई और वो conditions क्या बताई first order derivative हमें equal to रखना पड़ेगा 0 के यहाँ पर यह function है P का price का function है अब जड़ा ध्यान देना differentiating both sides with respect to P क्या कह रहा हूँ में differentiating both sides with respect to P जड़ा ध्यान देना इधर क्या लिखा जाएगा इधर लिखा जाएगा dr upon dp हम r को differentiate कर रहे हैं with respect to P is equal to with respect to P ध्यान रखना यह 450 multiplication में है minus का इसे ऐसे ही लिख लीजे सर यह तो constant है बेटा यह constant नहीं है क्योंकि इसके साथ में multiple में P square है तो यह 450 हमने ऐसे ही लिख लिया अब P square का derivative निकालेंगे तो P square का with respect to P ध्यान से मैंने आपको बताया था जब अभी कुछ दिर पहले हम बात कर रहे थे अगर X का function है with respect to X हम कर रहे हैं आपको क्या बताया था वो power starting में लिखलो और एक कम कर दो तो यहाँ पर P का function है और हम with respect to P differentiate कर रहे हैं तो क्या करेंगे 2 P अब P की एक power कम कर दो अभी थी 2 यहाँ पर हो जायेगा 1 प्लस फिर से यह 41,500 multiplication में है अब P का differentiate differentiation यह सिर्फ P है P का differentiation with respect to P करेंगे तो क्या value बताया है हमने 1 बताया था ना X का differentiation with respect to X 1 आएगा तो हिहाँ पर E आ गया यह क्या बन गया DR upon DP is equal to minus 450 की multiply करेंगे P से तो यह आ जायेगा 900 P अब P की power 1 लिखो या मतलिखो क्या फरक पड़ता है प्लस 41,500 यह क्या आ गया यह आ गया first order derivative यह लो इसे मैं question number 1 कह देता हूँ as per necessary condition as per necessary condition बताइए necessary condition हमने क्या सीखी थी first order derivative क्या होना चाहिए equal to 0 जरा ध्यान देना dr upon dp is equal to minus का 900 P plus 41,500 is equal to 0 क्या इहां से P की value निकाल सकते हो यह देखे minus 900 P is equal to minus का 41,500 minus से minus cancel P is equal to 41,500 divided by 900 P कितना आ गया यह आ गया 46.111 चल रहा है 11 लिख दिया हमने ठीक है ध्यान से please देखो जरा यह सब मैंने आपको पढ़वाया था भी आपको यह necessary condition थी हमारी तो मैंने वही वहाँ पर लिखा है as per necessary condition dy upon dx यहाँ पर लिखा है वहाँ पर dr upon dp है क्योंकि function है P का equal to 0 रख दिया second condition क्या है sufficient condition अब second order derivative निकालना पड़ेगा देखते हैं यह लीजे to ascertain whether the value of P the value of P corresponds to maxima अच्छा maxima क्यों लिखा मैंने क्योंकि इन्होंने revenue को maximize करने की बात की थी तो हम वही कहने है यह पता लगाने के लिए कि P की value corresponds to maxima है to ascertain whether the value of P corresponds to maxima we have to check we have to check sufficient condition जो हमने step 2 में लिखी हुई थी we have to check sufficient condition हमें second order derivative निकालना पड़ेगा तो first order derivative जो equation number 1 थी वो लिख लेते हैं equation number 1 थी हमारी dr upon dp is equal to क्या था minus 900p plus 41,500 minus 900p plus 41,500 यह निकाला था ना equation number 1 उपर से यह देखके लिखा है हमने इसको again differentiate करना है चलो d square r upon dp square with respect to p हम इसे again differentiate कर रहे है तो ज़रा ध्यान देना minus 900 p का derivative क्या बनेगा sir with respect to p कर रहे है तो यह आएगा 1 plus 41,500 यह constant value है सिर्फ figure है इसका derivative 0 बताने यह क्या आगिया second order derivative यह आगिया minus का 900 अच्छा minus का 900 0 से ज्यादा है कि 0 से कम है less than 0 और अगर second order derivative 0 से कम है यानि negative है it means क्या बताया था हमने there is maxima तो वही हम लिख देते हैं नीचे it means there exists maxima there exist maxima तो इन्होंने हमसे question में क्या कहा था पढ़ना what price should have been charged to maximize the total revenue total revenue को maximize करने के लिए क्या price charge किया जाना चाहिए होग यह हमारा question जिए यानिए नीचे लिश्टाउटा फारी तो छाहाँ नीचे To maximize the revenue is equal to rupees, 46.11 per ride. आपसे कहा जाए कि आप total revenue निकालो, तो total revenue भी आप निकाल सकते हैं. कैसे? यह देखो, मैं निकाल कर दिखा देता हूँ. Total revenue. Total revenue हमने function बनाया था, कहाँ पर देखिये यह रहा. Total revenue था हमारा R, यह रहा. minus 450p square plus 41,500p. minus 450p square plus 41,500p. यहाँ पर अगर आप p की value रख देंगे, तो आपका maximize revenue आजाएगा. minus 450, यह कितना बनता है? 46.11 का square. 2126.13 plus. 19,13,565. कितना आता है? 9,56,759 कर दूं round off करते हुए? negative है, plus 19,13,565. total revenue. 9,56,806. यह question बन गया. इसका मतलब समझा आपने? हमें वो price निकालना था, जिससे इनका total revenue maximum हो सके. तो हमने वो price निकाला 46.11 per ride. अगर यह price वो charge करेंगे, तो उनका total revenue maximize होगा, और वो revenue कितना होगा? वो revenue यह होगा. इसका मतलब यह guarantee है, आप check कर लीजिए. मेरा कहने का मतलब क्या है? यह जो आपका total revenue का function है, यह जो हमने बनाया था, यह total revenue, आप इसमें P की value, जो मन करें आपका वो रखो. जो मन करें वो रखो. total revenue को इससे ज्यादा करेंगा दिखा दो, तो मैं मान जाऊँगा. मेरी बास समझ रहे हैं? मैंने क्या कहा? अगर यह revenue का function है, minus 450p square plus 41 तहुजन 500p, तो मैं आप से क्या कह रहा हूँ? आप इसमें P की value कुछ भी रखो, total revenue इससे ज्यादा नहीं आने वाला. इसलिए हमने कहा, इन्होंने कहा था, मिनिमा, हो गया यह question? समझ रहा है आपको? चलो, आगे बढ़ते हैं फिर. चलिए आगे, देखना आगे क्या है? अगर इसी question में, सोचो जैसे अभी हमने question किया है, maxima वाला, अगर minima वाला question आएगा, तो उसमें क्या change होगा? सब कुछ change से बिल्कुल सेम रहेगा, बस यह second order derivative, जो हमने यहाँ पर निकाला है, यहाँ पर ही आया है less than zero, महाँ पर आना चाहिए greater than zero, अगर greater than zero आजाता है, तो हम महाँ पर लिख सकते हैं, it means there exists minima, चलो, यह तो बात समझ आ गई, हम बढ़ रहे हैं आगे next concept पर, यह देखिए, partial differentiation, सर्फ partial से मतलब क्या है, जब किसी function में, एक से ज्यादा variable होंगे, मान लीजे, x भी है किसी function में, और y भी है, दोनों हैं, तो जब हम differentiation निकालेंगे, तो हम with respect to x निकालेंगे, सोचो जड़ा, किसी function में, x भी है और y भी है, हमें derivative निकालना है, तो वो तो हम पर depend करते हैं, हम with respect to x भी derivative निकाल सकते हैं, और with respect to y भी derivative निकाल सकते हैं, तो जब हम with respect to x बात करेंगे, तो हम y की बात नहीं कर रहे हैं, तो इस derivative को नाम दिया जाएगा, partial derivative, partial differentiation, या हम अगर with respect to y निकाल रहे हैं, तो हम with respect to x बात नहीं करेंगे, तो हम इसे नाम देंगे, partial derivative, यह देखो जड़ा, इसकी main condition क्या है, पढ़ो जड़ा, when we differentiate the function partially with respect to x, मैं मान कर चल रहा हूँ, यह concept लिखते समय हमने, दो variable लिते हुए माना है, मान लो किसी function में x भी है और y भी है, तो मैं क्या कह रहा हूँ, when we differentiate the function partially with respect to x, अगर हम with respect to x differentiate करते हैं, then y is assumed constant, तो y को एक constant value माना जाता है, यानि आप मान कर चलेंगे कि y एक normal value है, numeric figure है, और अगर कोई value constant हो, तो उसका derivative क्या होगा, 0, इता पता रखा है मैंने आपको, second point देखे, when we differentiate the function partially with respect to y, अगर हम किसी function को partially differentiate करते हैं with respect to y, और उसमें x भी दे रखा है, then x is assumed constant, तो x को assume किया जाएगा कि एक वो constant value है, और उसका derivative क्या बनेगा, 0, ध्यान रहेगी यह बार, यानि अगर किसी function में एक से ज्यादे variable हैं, और आप किसी एक particular variable के respect में, उस function को differentiate कर रहे हैं, तो उस variable के अलावा जो भी variable होंगे, वो constant माने जाएंगे, और यह derivative आप निकालेंगे, यह differentiation जो आप करेंगे, इसे नाम दिया जाएगा, partial differentiation, ठीक है, क्योंकि हम किसी एक particular variable के respect में differentiate करते हैं, चलो, आगे देखो अबजरा heading, optimization of function involving multiple independent variable, अगर एक से ज्यादा independent variable हैं, तो उस function का optimization कैसे पता लगाएंगे, देखिए, अभी हमने single independent variable की बात की थी, अब हम यहाँ पर एक से ज्यादा यानि two independent variable का अगर function होगा, तो उसका optimization कैसे किया जाएगा, उसकी बात कर रहे हैं, यह देखो, step one, the first order partial derivative, देखा आपने, word आया है है हैंपर partial, the first order partial derivative of the function should be zero, first order partial derivative को zero के कुल पुट करना है, the critical point is a, b, where a is equal to value of x and b is equal to value of y, ध्यान रखना, partial derivative को कैसे present किया जाता है, partial derivative को del से present किया जाता है, यानि जैसे अभी हम बात कर रहे थे न, क्या बात कर रहे थे, अभी हम लिख रहे थे dy upon dx, अब dy upon dx नहीं, अब क्या होगा, del y upon del x, क्या नाम देने में से, del, del, ठीक है, यानि इस तरह से differentiate करते हुए, उन्हें equal to zero पुट कर दीजिए, और फिर, x और y की value निकाल लीजिए, जैसे अभी हमने question किया, उसमें हमने, first order derivative को zero के equal put करके, p की value निकाल ली थी, यहाँ पर, एक with respect to x derivative निकालेंगे, एक with respect to y derivative निकालेंगे, दोनों को zero के equal put कर देंगे, तो x की value भी आ जाएगी, और y की value भी आ जाएगी, x और यहाँ पर हमने मान लिया, कि x की value मान लेना, आप क्या आ गई है, a, और y की value क्या आ गई है, b, इस a, b को हम नाम देंगे, critical point, ठीक है, first order derivative को, partial derivative को, zero के equal put करते हुए, x और y की value निकाल लेंगे, x की value को हमने कहा, a, y की value को हमने कहा, b, step two, पढ़ो ज़रा क्या लिखा है, find all possible second order partial derivative, and value of putting, and value by putting, x is equal to a, and y is equal to b, फिर हमने क्या खा, second order partial derivative निकाल लिये, और second order partial derivative निकाल कर, उनकी value भी निकाल लिये, x equal to a रखते हुए, और y equal to b रखते हुए, clear है जी, देखो ज़रा नीचे हमने लिखा भी है, second order partial derivative देखा, आपने, यहाँ पर del का sign आ गया, अब d नहीं है, del square f upon del x square, यानि यह क्या है, second order derivative है function का, with respect to x, इसे हम f x x भी लिख सकते हैं, दो बार x क्यों लिखा, क्योंकि with respect to x, with respect to x, दो बार x के respect में, function को differentiate किया गया है, इसे मान लेंगे a, अच्छा, यह देखिए, यहाँ पर हमने function को, again differentiate किया, with respect to y, तो f y y लिख दिया, यानि first order derivative भी, with respect to y था, second order derivative भी, with respect to y है, इसे हम assume करेंगे c, यही तो लिखा हमने उपर, step 3 में, assume, और नीचे देखो बज़र, del square f upon del x upon del y, इसका मतलब क्या है, यानि, first order derivative with respect to x था, लेकिन second order derivative with respect to y आ गया, आप जैसे मर जी कह सकते हैं, first order partial derivative with respect to x है, second order partial derivative with respect to y कर दो, यह ऐसे भी कर सकते हो, first order partial derivative with respect to y था, तो second order partial derivative with respect to x कर दो, उसकी जो value आएगी, उसे हम f x y, यानि एक बार x के respect में किया था, एक बार y के respect में किया था, इसे हम assume करेंगे b, और value निकालेंगे, यह formula लगाते हुए d की, d की value कैसे निकलेगी, d is equal to ac minus b square, अब ज़ना ध्यान देना, if d greater than 0, and a, c also greater than 0, अगर d 0 से ज्यादा है, a और c की value भी 0 से ज्यादा है, then there is local minima at a, b, यानि local minima की condition क्या है, d की value 0 से ज्यादा होनी चाहिए, a, c की value भी 0 से ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है, आगे देखिए, second, if d greater than 0, d की value 0 से ज्यादा है, and a, c less than 0, लेकिन a, c की value 0 से कम है, then there is local maxima at a, b, तो ये condition किसकी है, local maxima की है, आगे देखिए, d less than 0, अगर d 0 से कम है, तो हमें a और c चेक करने की जरूती नहीं, a, b is a saddle point, तो a, b क्या कहलाएगा, saddle point कहलाएगा, और अगर d exactly equal to 0 आजाता है, then the test fails, तो हमारा ये test ही fail हो गया है, फिर से, ध्यान से, जब, two variable वाला function दे रखा होगा, तो उसकी condition क्या लिखी है हमने, first order partial derivative equal to 0 रखते हुए, x और y की value निकाल लीजिए, second step में, second order partial derivative निकाल लीए, all possible second order partial derivative, ठीक है, और उनकी value भी निकाल लीए, x is equal to a, y is equal to b, पुट करते हुए, ठीक है, step 3 में, f x x को a assume करेंगे, f y y को c assume करेंगे, और f x y को b assume करेंगे, और फिर d की value निकालेंगे, a c minus b square करते हुए, फिर हम इस test को check कर सकते हैं, अगर d ज्यादा है 0 से, a, c भी ज्यादा है 0 से, then there is local minima, अगर d ज्यादा है 0 से, a, c कम है 0 से, then there is local maxima, अगर d ज्यादा है, then a, b is a saddle point, और अगर d equal to 0 आता है, मतलब test हमारा fail हो गया है, ठीक है, इसका भी एक question देख लेते हैं, आपकी practice हो जाएगी, चलिए, पढ़िए जरा question, एक company produces two products, x, y, एक company दो तरहे के product बनाती है, x, y, the total profit in thousand rupees, ध्यान से, रूपी की समें दे रखे हैं, thousand में, earned by the company is expressed algebraically by the function, देखना, क्या दे रखा है हमें, total profit in thousand rupees, profit दे रखा है, earned by the company is expressed algebraically by the function, अच्छा function किये इसे इन्होंने इसको profit से denote किया है, sign आपको पता है, पाई का sign है, equal to 100x minus x square minus 2xy plus 200y minus 3y square, आप देख रहे हैं, इस function में x भी है और y भी है, दो-दो variable हो गए, find the profit maximizing quantities for the products, कहरे profit maximizing quantity बताईए, यानि x की कितनी unit बनाई जाएं, और y की कितनी unit बनाई जाएं, जिससे की company का profit maximum हो सके, maximize किया जा सके, also find out the maximum profit, और फिर कहरे हैं, वो maximum profit कितना होगा, वो भी निकाल कर बताईए, चलो, देख लेते हैं, solution, profit दे रखा है हमें, 100x minus x square, 100x minus x square, minus 2xy plus 200y, minus 2xy plus 200y, minus 3y square, minus 3y square, ठीक है जी, दो variable वाला function हमें दे रखा है, इसे optimize करना है हमें, profit maximize करने के लिए, x और y की value compute करके, देनी है हमें, चलो, स्टार्ट करते हैं, चलिए, लिखिए, differentiating the function, partially, partially differentiation करना पड़ेगा, with respect to x, differentiating the function partially, with respect to x, जड़ा धान दो, यह लो, pi x लिख देता हूं, ठीक है न? आप del pi upon del x लिखें, बात तो एक ही है, ऐसे ही लिख देते हैं, यह लो, pi x, with respect to x, हम differentiation कर रहे हैं, तो यह है 100 x, हम with respect to x कर रहे हैं, तो 100 ऐसे ही लिख देंगे, x का differentiation 1, minus, फिर है यह 2 x, यहां पर है फिर x square, तो x square का differentiation क्या बनेगा, 2, x raise power 1, minus, ध्यान से, 2 x y, तो x के multiple में है 2 और y, तो 2 y को ऐसे ही लिख दो, x का differentiation 1, आपको बात समझाई क्या, सर y तो हमने constant माना था, हां तो 2 भी constant है, y भी constant है, तो 2 y हो गया न, plus, 200, और यह y, अब y तो constant है, और y को 200 हैं multiply करेंगे, तो यह constant ही रहेगा, तो इसका derivative क्या बनेगा, 0, आपको बात समझाई, देख ले न, ध्यान से, यहां पर इसके multiplication में x था, इसलिए हमने 2 y को ऐसे ही लिखा, और x का derivative 1, लेगिन यहां पर इसके multiply में x थोड़ी ना है, यह normal, सिर्फ और सिर्फ constant ही है, तो इसका derivative क्या, 0, minus, 3 y square, y क्या है, constant, तो इसका derivative 0, जब हम with respect to x बात कर रहे हैं, तो y को constant assume किया जाता है, यह लिजे, यह क्या बने गया, 100 minus 2x minus 2y, ठीक है जी, चलो, अब क्या करें, हमें again इस function को differentiate करना पड़ेगा, with respect to y, वो करते हैं, इसे हम कह देते हैं, equation number 1, अब हम क्या करें, differentiating the function, partially, with respect to y, यानि, π y, उपर ही देखना function, starting में जो दे रखा था, सबसे पहले हैं 100x, अब अगर हम with respect to y बात कर रहे हैं, तो x constant है, तो 100x पूरा का पूरा constant हो गया, इसका derivative 0, minus, फिर था x square, x तो constant है, इसका derivative भी 0, minus, फिर था 2xy, तो 2x constant हमने, ऐसे ही ले लिया, y का derivative 1, अब हम with respect to y बात कर रहे हैं, तो y का derivative 1, plus, फिर है 200y, ये 200 ऐसे ही लिख दिया, y का derivative 1, minus, 3y square, 3 ऐसे ही लिख दिया, y square का derivative 2y, ठीक है, 2y, y की power 1 लगाओगे, तो उससे कुछ फरक तो पड़ाना नहीं है, तो ये क्या आगया, pi y is equal to, ये 0, 0 तो ऐसे ही रहे गए, minus का 2x, plus, 200, minus, 3 into 2, 6y, इसे कह देंगे हैं, number 2, necessary condition क्या है, हमें x और y की value निकालनी पड़ेंगी, first order partial derivative को, 0 के equal put करते हुए, ये लोग लिखते हैं, to obtain critical point, ये और बी की value को critical point नाम दिया जाएगा, to obtain critical point, comma, put, first order partial derivative, partial derivative, equal to 0, तो ज़रा ध्यान देना, pi x is equal to, ये क्या था, 100 minus 2x, minus 2y, इसे equal to, रख दो 0 के, तो देखना ये एक question बन जाएगी, minus का 2x, minus का 2y, ये इधर आके, minus का 100, sign change कर देते हैं, 2x plus 2y is equal to 100, पूरी question 2 से divide हो सकती है, तो x plus y is equal to 50, इसे कह देते हैं, question number 3, इसी तरह, pi y को भी 0 के equal put करो, pi y क्या था, ये question मनी थी हमारी, minus का 2x, plus 200, minus का 6y, equal to 0 के equal put कर दो, क्या है, minus का 2x, minus 6y, is equal to 200, इधर जाएगा, minus का हो जाएगा, minus का 200, sign change कर देते हैं, 2x plus 6y, is equal to 200, 2 से divide हो सकती है, equation तो क्या आजाएगा, x plus 3y, is equal to 100, equation number 4, हमें x और y की value निकालनी है, तो 2 equation मन गई, equation number 3, equation number 4, इन्हें solve किया जा सकता है, इन्हें solve कर लेते हैं, solve, equations 3, and 4, चलो, बताओ, equation number 3 क्या है हमारी, x plus y, is equal to 50, यह है equation number 3, और equation number 4 क्या है, x plus 3y, is equal to 100, दोनों plus के हैं, sign change कर दो, यह आजाएगा, minus, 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 x से x cancel हो गया, अब y minus 3y, minus का 2y, is equal to 50, minus 100, minus का 50, minus से minus cancel, y is equal to 50, divided by 2, that is, 25, ठीक है, यह 50 है, y की value, किसी भी equation में, put कर दो, अब x plus y, is equal to 50, यह हमारी equation number 3 थी, इसमें y की value, हम put कर देते हैं, 25, is equal to 50, x is equal to 50, minus 25, is equal to 25, यह लिजे, x भी निकल गया, y भी निकल गया, और इसे हम क्या नाम देंगे, critical point, यह लो, the critical point, is, 25, 25, यानि, x की value भी 25, और y की value भी 25, ठीक है, अब क्या करें, देखो ज़रा क्या लिखा था हमने, जो conditions लिखी है, optimization की, वो क्या थी, first order partial derivative, equal to 0, निकाल रखते हुए, हमने x और y की value निकाल दी, ठीक है, यह निकल गयी, फिर हमने कहा था, find all possible second order partial derivative, and value, by putting x equal to a, and y equal to b, अब हमें second order partial derivative, निकालने हैं, चलो, to as certain, whether this point is local maxima, maxima, हमें profit maximum करना था ना, to as certain, whether this point is local maxima, we have to compute, values, values of, second order, partial derivatives, at this point, हमें value निकालनी पड़ेगी, second order partial derivative की, इस point पर, चलो, ध्यान से, समझ लेना, प्लीज, एक बाद बताईए, पाई x, यानि, first order partial derivative, with respect to x, क्या था, ये था हमारा, यहां पर देखो, ये हमने, number one में लिखावा था, 100 माइनस 2x, माइनस 2y, 100 माइनस 2x, माइनस 2y, ठीक है जी, ये था हमारा one, और πाई y क्या था, चेक कीजिए, वो ये रहा, माइनस 2x, प्लस 200, माइनस 6y, माइनस 2x, प्लस 200, माइनस 6y, ये ही था ना, जी हां, ये हमने, first order partial derivative ले लिए, अब हमें second order partial derivative लेना है, चलो देखते हैं जरा, again, डिफ्रेंशियेटिंग 1, with respect to x, मैं कह रहा हूँ, 1 को again, differentiate करो, with respect to x, x के respect में, जरा ध्यान देना, तो हम इसे कह सकते हैं, पाई, x, x, दोनों बार, x के respect में, differentiate करें, उपर है hundred, तो hundred का derivative, 0, minus, 2x, तो 2, और x का derivative, 1, minus 2y, y तो constant है, 0, क्योंकि हम with respect to x, बात कर रहे हैं, again, differentiating 1, अच्छा है, यहां पर लिख लेना, हालाकि बात आपको समझा गई है, again, differentiating first, partially, partially derivative है, ना है, with respect to x, तो y constant हो गया, तो यह value क्या आगई, pi x, x is equal to minus का 2, ठीक है, अब हम क्या लिख रहे हैं, again, differentiating 2, partially, with respect to y, यह जो एक question number 2, हमने लिख ही है, pi y, इसको again, हम differentiate कर रहे हैं, partially with respect to y, तो pi y y लिख दूँगा, मैं इसको, बता हो ज़रा, क्या था, यह minus का 2x था, तो इसका derivative 0, क्योंकि हम बात कर रहे हैं, with respect to y, अब, plus 200, 200 का derivative 0, constant है, minus 6y, तो minus 6, और y का derivative 1, क्योंकि हम with respect to y, बात कर रहे हैं, तो यह क्या आगे, pi y y is equal to minus का 6, अब क्या कर रहे हैं, again, differentiating 1, partially, with respect to y, ध्यान से, यह पहले with respect to x किया हुआ था हमने, अब हम इसे again differentiate कर रहे हैं, with respect to y, तो ज़रा ध्यान देना, इसे हम क्या कहेंगे, इसका first order derivative with respect to x था, second order derivative with respect to y कर रहे हैं, तो pi x y, is equal to, ज़रा ध्यान देना, यह क्या है, hundred, इसका derivative 0, minus, यह क्या है, 2x, इसका derivative 0, क्यों, क्योंकि हम with respect to y निकाल रहे हैं, आगे देखिए, यह क्या है, minus का 2y, इसका derivative, minus का 2, और y का derivative 1, with respect to y हमने बात की है, pi x y is equal to, यह क्या जाएगा, minus का 2, हमने, second order partial derivative निकाल दिया है, यह बाठीक है, अगर मानलो, इहाँ पर, second order partial derivative में, x या y आ रहा होता, तो उस x या y की जगे, हम क्या value पुट करते, फिर हम x या y की जगे पर value पुट करते, 25, तब भी value निकल जाती, second order partial derivative की, अब ज़रा धिहान देना, f y y को c assume करो, f x y को b assume करो, और d की value निकालो, कैसे, a c minus b square, तब ज़रा धिहान दो, f x x यानि pi x x इसे a assume करो, pi y y को c assume करो, और pi x y को b assume करो, और value निकालो d की, यह लो, d is equal to, a c minus b square, निकालना, a की value minus 2, c की value minus 6, दिख रहा है ना, आपको a की value यह रही, minus 2, c की value minus 6, और फिर minus b square, यानि minus 2 का square, minus, minus 2 का square, यह हो जाएगा, positive 12, minus, minus का square गएगा, plus हो जाएगा, 4, और यह क्या आगिया, 8, here, ध्यान देना, d greater than 0, यह greater than 0 ही तो है, 8 आया है, and a कोमा सी, देखना, a कोमा सी, यह था minus 2, यह था minus 6, less than 0, समझा ही बात आपको, here, d greater than 0, and a कोमा सी, less than 0, क्या condition लिखी थी, हमने इसकी देखना, यह देखे, second वाली कंडिशन में फॉल कर रहा है, if d greater than 0, and a कोमा सी, less than 0, then there is local maxima, at a कोमा b, यह लिजे, hence, there is, local maxima, at, 25, कोमा 25, यह देखो, कोशन हमारा बन गया है, हमसे, x और y की, वो क्वांटिटी निकालने के लिए, कहा गया था, जहां पर profit maximum हो, तो condition जो हमने चेक की, देखो, condition हमारी यह चेक हो गई, d greater than 0, a कोमा सी, less than 0, तो हम कह रहे है, there is local maxima, 25,25, यानि, x की 25 unit बनाईए, y की भी 25 unit बनाईए, आपका profit maximize हो जाएगा, देखना ज़रा question यही तो था, find the profit maximizing quantities of products, also find out the maximum profit, कहने, profit भी निकाल कर बताओ, profit भी निकाल देंगे, क्या problem है, yellow, the profit maximizing, profit, maximizing quantities are, x is equal to 25 units, y is equal to 25 units, इन्होंने कह था, profit भी बताओ, चलो profit भी बता देते हैं, profit का function इन्होंने क्या दे रखा था, हमें, यही से देख लो, उपर से, क्या था profit का function, 100x minus x square minus 2xy, 100x minus x square minus 2xy, plus 200y minus 3y square, plus 200y minus 3y square, plus 200y minus 3y square, 25y square, minus 25 square, minus 2x की value भी 25, y की value भी 25, plus 200y की जगह पर 25, minus 3y की जगह पर 25 square, निकालो जड़, 25 is equal to, क्या आता है, रूपीज, 3, 7, 5, 0, thousand, thousand of rupees में रखा था न, आप zero लगा हैं, zero लगा लो, मैंने thousands, word में लिख दिया है, ठीक है जी, यह question भी हमारा हैं पर, बन गया है, और अब हम चलेंगे, next concept पर, मैंने आपको, single variable के case में, optimization सिखा दिया है, condition समझाते हुए, question करा के दिखाया, अब हमने more than one, यानि double, यानि multiple variable के case में, optimization सीख लिया है, और देखते हैं, एक concept मुझे इस chapter से, और revision class में discuss करना है, उस पर आते हैं, यह देखिएगा, equilibrium of a firm, एक firm का equilibrium point कहां पर होता है, आप सोचो, firm एक equilibrium कहां होगी, जहां पर उसका profit maximize होगा, उसके लिए हमें हापर condition सीखनी है, जड़ा ध्यान देना, equilibrium of a firm, a firm is in equilibrium, ध्यान से पढ़ो first blood, a firm is in equilibrium, when it produces that level of output, at which profit is maximized, जब वो उतनी production करे, जहां पर कि उसका profit maximum हो, ठीक है, second, total revenue, अब इसमें बताने वाली देखो, कोई बात नहीं है, यह तो आप normally economics की terms हैं, जो हैं पर कुछ लिखी हुई हैं हमने, total revenue कैसे निकलता है, total revenue को TR से हम दिखा सकते हैं, quantity, यानि X into price, यानि P, इसमें क्या बताने वाली बात है, average revenue, total revenue को number of units से डिवाइड कर दो, average revenue आ जाएगा देखना, average revenue, यानि price per unit, कैसे निकलेगा, total revenue TR divided by quantity, number of units से डिवाइड कर दिया, marginal revenue कैसे निकलेगा, यानि एक additional unit से मिलने वाला revenue, कुछ भी नहीं है, total revenue का derivative निकाल दो, देखो जरा, revenue from an additional unit कैसे निकलेगा, total revenue का derivative with respect to x, यानि with respect to quantity, एक additional unit से निकालने की बात कर रहे हैं न, यानि marginal revenue कैसे निकलता है, total revenue का derivative निकाल दीजिए, ठीक है, same इसी इधर है, total cost देखें, total cost यानि total fixed cost TFC, plus total variable cost TVC, average cost कैसे निकलेगी, कुछ भी नहीं है, total cost TFC को X से डिवाइड कर दो, average cost आ जाएगी, marginal cost, total cost का derivative निकाल दो, with respect to output, देखो, यानि cost of an additional unit, DTC यानि total cost का derivative निकालना है, with respect to x, कुछ बहुत टफ लग रही हैं क्या, simple simple सी चीज़ें है, total revenue, average revenue, marginal revenue, total cost, average cost, marginal cost, और last में profit, जिसे हमने पाई से रिनोट किया, profit equal to, total revenue minus, total cost, total revenue minus, total cost, TR minus TC, चली, conditions for forms equilibrium, firm की equilibrium के लिए, क्या conditions हैं, देखना, objective, maximization of profit, profit कैसे निकलेगा, total revenue minus total cost, सीधा आपको, देखो, जब आपको profit function दे रखा है, तो profit maximizing output आपको पता लगाना आ गिया है, हाला कि फिर भी हहाँ पर forms equilibrium के नाम से, कुछ conditions हैं, जो हम यहाँ पर सीख रहे हैं, necessary condition of form equilibrium, MR equal to MC, यानि marginal revenue minus marginal cost, जहाँ पर marginal revenue, marginal cost equal हो जाएंगी, वो form का equilibrium point होगा, sufficient condition of forms equilibrium, forms equilibrium की sufficient condition क्या है, total revenue का second order derivative, less than होना चाहिए, total cost के second order derivative से, बात समझाई क्या, हमने खा, total revenue का second order derivative, total cost के second order derivative से कम हो, तो form equilibrium पर पहुँच जाएगी, और, दूसरी condition, marginal revenue का derivative, marginal cost के derivative से कम हो, यह दोनों condition एक ही तो हैं, क्यों, आप सोचो ज़रा, total revenue का first order derivative, तो हमने marginal revenue नहीं कह दिया था, लिखा नहीं था क्या हमने, यहाँ पर, देखना, यह क्या था, marginal revenue क्या था, total revenue का first order derivative, अगर first order derivative को, marginal revenue कह रहा हूं, और मैं marginal revenue को, फिर सर उसका differentiation कर देता हूं, तो second order derivative ही तो हो गया, total revenue का, तो यहाँ पर दोनों चीज़े यह एक ही तो है, आप इसे total revenue का second order derivative कहें, या marginal revenue का derivative कहें, बात तो एक ही है, इसे total cost का second order derivative कहें, total cost के first order derivative को हमने marginal cost नहीं कहा था क्या, तो marginal cost का भी derivative निकालेंगे, तो total cost का second order derivative निकालेंगे, तो total cost का second order derivative तो हो जाएगा, या यह कहें, बात एक ह है clear है समझ आई बात देखो जरा एक question हमने इसका भी हम पर discuss करना है और बस इस chapter का revision भी हमारा हो जाएगा important points का यह देखिए क्या लिखा है a firm has the cost function cost function दे रखा है x cube divided by 3 minus 7 x square plus 111 x plus 50 and demand function demand function भी दे रखा है x equal to 100 minus p determine the equilibrium output कैने equilibrium output बताईए price and profit earned equilibrium output भी बताना है यानि कितनी units number of units बतानी है price भी बताना है कि क्या best रहेगा price और कितना profit इस firm को मिलेगा वो भी हमें निकाल कर देना है चलो start करते हैं चलिए start करते हैं solution क्या function दे रखा है उन्होंने हमें a forms has the cost function यानि total cost function दे रखा है c से total cost tc tc से लिख देता हूँ बात तो एक ही है क्या दिया था x cube divided by 3 minus 7x square x cube divided by 3 minus 7x square plus 111x plus 50 और देखिये और देखिये और देमांड फंक्शन x is equal to 100 minus p x is equal to 100 minus p necessary condition में हमने पढ़ा marginal revenue equal to marginal cost पुट करना हमें तो marginal revenue पहले तो revenue निकालो ना हाँ जी जरा ध्यान देना अगर यहीं से हम price निकालना चाहें तो price कैसे निकलेगा p को इधर ले आते हैं is equal to 100 x इधर जाएगा x minus का हो जाएगा 100 minus x सर ऐसा क्यों कर रहे हैं ऊपर जो total cost function है वो function है x का आप देख रहे हैं ना x है तो हमें यहाँ पर भी x revenue का function भी x का बनाना पड़ेगा अब ज़रा ध्यान दो total revenue जिसे हम कह सकते हैं tr कैसे निकलेगा quantity into price सीधी सी बात है यानि quantity x और price प्राइज यहाँ से देख लिए देख लिए 100 minus x 100 minus x तो बताओ ज़रा total revenue क्या आ गया 100 x minus x square total cost हमें question में दे रखा था total revenue हमने निकाल लिया necessary condition क्या है marginal revenue equal to marginal cost होनी चाहिए तो यहाँ पर देखे ज़रा marginal revenue that is mr that is d upon dx अच्छा किसका derivative total revenue का derivative निकाल सकते हो क्या यही पर इसका ही तो differentiation करने है तो 100 x का derivative क्या बनेगा यह 100 और x का derivative 1 क्योंकि हम with respect to x ही तो बात करने है minus x square का derivative क्या जाएगा 2x तो यह क्या आ गया mr हमारा आ गया 100 minus 2x ठीक है इसी तरह marginal cost बताईए marginal cost that is mc यानि यह derivative निकालना पड़ेगा हमें total cost का cost का function हमें question में दे रखा है जरा ध्यान देना यह देखिए यह रहा x cube divided by 3 तो मैं 1 by 3 को तो ऐसे ही लिख देता हूँ x cube का derivative 3x square minus फिर क्या था 7x square है तो 7 को ऐसे ही लिख देते है x square का derivative 2x और देखिए प्लस 111x तो प्लस 111 x का derivative 1 प्लस 50 50 constant है इसका derivative 0 तो marginal cost क्या आ गई देखना यह 3 से यह 3 cancel हो गया यह आ गया हमारा x square minus 14x plus 111 clear है जी यहाँ पर लिखते हैं as per necessary condition necessary condition of firm's equilibrium as per necessary condition of firm's equilibrium MR is equal to MC marginal revenue equal to marginal cost तो marginal revenue हमने यह निकाला था यह देखिए 100 minus 2x तो यहाँ पर लिख देते हैं 100 minus 2x equal to marginal cost हमने यह निकाली है यहाँ पर इसे लिख देते हैं x square minus 14x plus 111 x के लिए इसे solve कर लो सभी को left hand side में ले आईए 100 minus 2x minus x square plus 14x minus 111 is equal to 0 minus x square जड़ा ध्यान देना यह minus 2x है यह plus 14x है तो 14 minus 2 क्या बनेगा प्लस का 12x और देखिए यह 100 plus का 111 minus का तो क्या जाएगा? minus का 11 equal to 0 sign change कर देते हैं x square minus 12x plus 11 equal to 0 अब mathematically आपको इस solve करना आता है x square minus इस 12 के दो factor ऐसे कीजिए जिसमें multiply करने पर तो 11 आए और plus minus करने पर 12 आए तो यह लो 11x plus 1x कर देते हैं न plus 11 is equal to 0 समझाई बात 11 को 1 में multiply करेंगे तो 11 ही आएगा लेकिन 11 को 1 में add करेंगे तो 12 हो जाएगा x square minus 11x minus 1x plus 11 is equal to 0 x को मन ले लीजे x minus 11 minus 1 हैं से को मन ले लीजे x minus 11 is equal to 0 एक आगिया यह x minus 1 और एक आगिया x minus 11 equal to 0 ठीक है जी तो इसमें क्या करते हैं एक बार लेते हैं x minus 1 equal to 0 x is equal to 1 एक बार लेते हैं x minus 11 equal to 0 x is equal to 11 ठीक है अब क्या करना है यह हमने necessary condition रखते हुए x की value निकाल ली अब हमें sufficient condition चेक करनी है और sufficient condition में मैंने आपको क्या पढ़वाया था देखो क्या condition थी यह रही sufficient condition हमारी sufficient condition of form's equilibrium is second order derivative of total revenue कम होना चाहिए second order derivative of total cost से लिखते हैं यह लो for sufficient condition of fromसhequilibrium for sufficient condition of form's equilibrium the second order derivative the second order derivative of total revenue should be less than the second order derivative second order derivative of total cost second order derivative of total revenue should be less than the second order derivative of total cost let's take care of total revenue first order derivative this is this let's see this is the first order derivative what was the first order derivative of total cost this is the first order derivative of total cost this 100 derivative of 0 minus 2 x derivative of 1 what is this is minus 2 okay okay this is the first order derivative of total cost upon x x q x 14x plus 111 x square minus 14x plus 111 इसका second order derivative निकालो d square upon dx square किसका total cost यह क्या बनेगा 2x minus 14 अब यहां पर तो इसकी value नहीं निकली तो x की value put करो हैं अब एक बार हमने x की value ली है 1 और एक बार है 11 तो दोनों पर हमें निकालना पड़ेगा जर्द ध्यान से at x is equal to 1 पहले हम at x is equal to 1 बात करते हैं जर्द ध्यान देना total revenue का क्या आ रहा है total revenue का second order derivative आ रहा है minus 2 वो तो यहीं पर direct t निकल गया था minus 2 minus का 2 ठीक है d square upon dx square total cost का second order derivative निकालो जर्द ध्यान देना यह है 2x minus 14 तो x की जगा पर हमने 1 रख दिया minus 14 कितना आया 2 minus 14 that is minus का 12 जर्द चेक करो second order derivative minus 2 minus 12 बताव ना कौन सा ज्यादा कौन सा कम यानि यह क्या आ गिया यह क्या था d square upon dx square total revenue greater than d square upon dx square total cost क्या यह condition थी हमारी नहीं तो यहां पर लिख देंगे हम hence sufficient condition sufficient condition is not satisfied at x is equal to 1 ठीक है दूसरा चेक करते है at x is equal to 11 दूसरी value 11 थी ना x की values देखिए हमने निकाली थी है पर 1 से हमने चेक कर लिया sufficient condition satisfy नहीं हुई है 11 से चेक कर रहे हैं अब चलिए d square upon dx square किसका total revenue का यह minus 2 यह तो directly निकला हुआ था d square upon dx square अब total cost का total cost का क्या निकाला था हमने यह रहा 2x minus 14 x की जगा पर 11 रख दो 2x x की जगा पर 11 रख दिया minus 14 यह क्या आ गया 22 minus 14 that is 22 minus 14 8 आ गया अब यह 8 आ गया है तो बताना ज़रा minus 2 इधर और 8 इधर कौन सा कम है इसका मतलब total revenue का second order derivative कम है किस से total cost के second order derivative से तो यहाँ पर यह condition क्या हो गई satisfy हो गई hence sufficient condition satisfy at x is equal to 11 sufficient condition satisfy हो जाती है x is equal to 11 पर तो यह firm's equilibrium output क्या आ गया यह देखिए question हमारा बन गया है firm's equilibrium output is equal to 11 units equilibrium equilibrium price बताना price क्या था जो हमने P का function बनाया था वो क्या बना था price यह देखिए यह रहा यह देखो यह रहा P is equal to 100 minus x तो price भी निकल जाएगा 100 minus x यानि minus 11 is equal to पहले लिख दूँ कि कभी आप कहेंगी सरी यह कहां से लिखा है 100 minus x that is 100 minus 11 that is rupees 89 अब हमें निकालना है profit तो total revenue बताओ पहले total revenue profit निकालने के लिए यह कहा था नहोंने total revenue का क्या function था total revenue यह रहा 100 x minus x square यह लिजे 100 x minus x square that is 100 x की जगा पर 11 रख दो minus 11 का square 1100 minus 121 that is rupees 9,79 total cost total cost का function यह भी question में ही दे रखा था क्या था x cube divided by 3 minus 7 x square plus 111 x plus 50 x cube divided by 3 minus 7 x square plus 111 x plus 50 x की जगा 11 रखना है हमें तो 11 cube divided by 3 minus 7 यह 11 का square हो गया plus 111 x की जगा पर फिर 11 रख दिया plus 50 निकालो कितना आगिया 443.67 minus 847 plus 1 double 2 1 plus 50 is equal to rupees 867.67 और हम बात करें equilibrium profit की equilibrium profit that is total revenue minus total cost revenue अभी हमने निकाला था 979 minus 867.67 is equal to rupees 111.33 यह लीजे बन गया question यह भी समझाया आपको यह देखिए equilibrium output इस question को अगर हम चाहते तो जो इस से पहले हमने concept किया था उस तरह से भी निकाला जा सकता है कैसे जब आपको total revenue पता है जब आपको total cost पता है तो total revenue में से total cost minus करके profit निकल जाएगा और profit के लिए हमें maximum output निकालना है profit maximize करने वाला output निकालना है तो आप application of maxima लगा कर भी इस question को solve कर सकते थे चलो लेकिन equilibrium की condition हमें समझनी थी तो हमने यहाँ पर equilibrium के लिए क्या condition सीखी necessary condition में marginal revenue equal to marginal cost और sufficient condition में second order derivative of total revenue कम होना चाहिए second order derivative of total cost से यह भी मैंने question देखिए आपको बना कर दिखा दिया है इस chapter के अंदर business application of maxima and minima के अंदर देखिए जो revision करने वाले point थे वो मैंने यहाँ पर discuss कर लिए है ठीक है चलो यह chapter को भी हम करते हैं यहाँ पर wind up और चलते हैं next chapter के revision पर